इस वीडियो में हम सब्सक्रिप्शन से रिलेटेड एक और न्यूमेरिकल क्वेश्चन सोल्व करेंगे। Subscription received during the year ended thirty first March two thousand seventeen by Hyderabad Arts Club were as under. Hyderabad Art Club जो कि एक एनपीओ है, उसकी बुक्स में थर्टी फर्स्ट मार्च 2017 को सब्सक्रिप्शन की ये डिटेल गिवन है। 2015-16 5000, 16-17 one lakh eight thousand and 17-18 3000 and the total amount is one lakh sixteen thousand. Additional information, total number of members in NPO 240, annual subscription fee rupees 500 per member and subscription outstanding on April 1st 2016 rupees 9000. Show the amount of subscription in income and expenditure account for the year ended 31st March 2017 and in the balance sheet as at that date. हमें सब्सक्रिप्शन को किस तरीके से दिखाना है इनकम एंड एक्सपेंडिचर और बैलेंस शीट में, वो हमें सोल्व करना है। तो हम एक ओपनिंग बैलेंस शीट बनाएंगे जैसा कि हम सब्सक्रिप्शन के कॉन्सेप्ट में करते हैं। इनकम एंड एक्सपेंडिचर बनाएंगे और क्लोजिंग बैलेंस शीट बनाएंगे। जैसा कि क्वेश्चन में ईयर एंडिंग डेट गिवन थी तो क्लोजिंग बैलेंस शीट थर्टी फर्स्ट मार्च 2017 को बनेगी, इनकम एंड एक्सपेंडिचर भी सेम डेट को बनेगा और जो ओपनिंग बैलेंस शीट बनेगी उससे ठीक एक साल पहले की। फॉर्मेट को एज इट इज जैसा कि सब्सक्रिप्शन के कॉन्सेप्ट में सिखाया गया है आपको, वैसे ही हम पुट कर लेंगे। वैल्यू बाद में पुटअप करेंगे, पहले हम ब्लैंक फॉर्मेट बना लेते हैं। एक ब्लैंक फॉर्मेट बनाने के बाद हम एक एक वैल्यू पुट करेंगे। जैसे कि सबसे पहले इनकम एंड एक्सपेंडिचर में हम लिखते हैं बाय सब्सक्रिप्शन रिसीव्ड। यहाँ क्वेश्चन में सब्सक्रिप्शन रिसीव्ड कौन सा अमाउंट होगा जो तीनों ही ईयर का टोटल होगा। अगर इस तरीके से थ्री इयर्स का सब्सक्रिप्शन का अमाउंट अलग अलग करके दिया है तो उसका जो टोटल है that is the subscription received. तो वन लाख सिक्सटीन थाउजेंड को हम यहाँ पुट कर देंगे। अब जैसा कि ईयर एंडिंग डेट थी थर्टी फर्स्ट मार्च 2017, यानी कि हमारा सेशन क्या था ये सिक्सटीन सेवनटीन, यानी कि जो अप्रैल फर्स्ट सिक्सटीन में स्टार्ट हुआ था और थर्टी फर्स्ट मार्च सेवनटीन में एंड हो गया। तो जो सिक्सटीन सेवनटीन का सेशन है वो हमारा करंट ईयर है। तो यहाँ पर ये जो मिड वाला है ये करंट ईयर है और इससे जो पहले था वो क्या था, प्रीवियस ईयर था फिफ्टीन सिक्सटीन, और सिक्सटीन सेवनटीन के बाद जो सेवनटीन एटीन आएगा that is the next year.
अब करना क्या है हमें, इसका एनालिसिस करना है कि जो अमाउंट टोटल 116 रिसीव हुआ वो किस तरीके से रिसीव हुआ है। उसमें 5000 कौन से हैं जो प्रीवियस ईयर से रिलेट करते हैं। अब हम ये देखते हैं कि क्या प्रीवियस ईयर में कुछ आउटस्टैंडिंग था, मीन्स जो ये 5000 हमें रिसीव हुए हैं, इट मीन्स ये प्री-, प्रीवियस ईयर में आउटस्टैंडिंग रहे होंगे तभी रिसीव हुए हैं। तो लास्ट ईयर जो आउटस्टैंडिंग थे, ये क्वेश्चन में गिवन है लास्ट में, सब्सक्रिप्शन आउटस्टैंडिंग ऑन अप्रैल फर्स्ट 2016 था 9000 का। तो इस 9000 को जो अप्रैल फर्स्ट 2016 और you can say thirty first March 2016 को आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन है 9000 जो कि क्वेश्चन में गिवन था। अब ये 9000 जो था बिगनिंग का था, तो बिगनिंग का जो आउटस्टैंडिंग है उसको हम क्या करते हैं, माइनस करते हैं। लेकिन उसमें से हम पूरा 9 माइनस करें या वो माइनस करें जो रिसीव हुआ। ये क्वेश्चन में मैंने लास्ट वीडियो में भी बताया था कि हमें माइनस करना होता है जो इस करंट ईयर में उस आउटस्टैंडिंग में से रिसीव हुआ है। आउटस्टैंडिंग तो 9 था, लेकिन जो अमाउंट ये 1,16,000 टोटल हमें रिसीव हुआ उसमें से प्रीवियस ईयर के तो सिर्फ कितने रिसीव हुए हैं, 5000। दैट्स वाई 5000 हम यहाँ से माइनस कर देंगे। और यहाँ पर क्लियरली दिख रहा है 9000 बिगिनिंग में आउटस्टैंडिंग था, 5000 उसमें से रिसीव हो गया, तो 4000 आपका 15-16 का अभी भी बैलेंस बचा है जो अभी तक रिकवर नहीं हो पाया। तो यानी कि इस पॉइंट से हमने ये चीज़ें कैलकुलेट कर ली हैं कि कितना इस साल अभी भी बकाया है। सेकेंड ईयर की बात करें, यानी कि जो करंट ईयर है हमारा 1,08,000 उसका अमाउंट रिसीव हुआ। अब करंट ईयर का आउटस्टैंडिंग निकालने के लिए हमें क्या करना है, जिस क्वेश्चन में मेंबर दिए हैं, जैसे कि मेंबर कितने हैं, टू लाख, अ, सॉरी, टू फोर्टी, और एक मेंबर सब्सक्रिप्शन देता है 500, तो पर मेंबर अगर 500 रुपये देता है तो 240 मेंबर, 240 मेंबर मिलकर अगर मैं इसको मल्टीप्लाई कर दूं तो टोटल वो कितना पैसा देंगे संस्था को, 1,20,000। यानी कि ईयर का ये रिसीव होना चाहिए हमें, जबकि रिसीव कितना हुआ है 1,08,000। तो हमें कितना अमाउंट कम रिसीव हुआ है, अगर इसको माइनस करें तो हमें 12,000 रुपीज जो है इस करंट ईयर के अभी भी रिसीव नहीं हुए हैं, क्योंकि 120 बनते हैं, रिसीव 18 हुए हैं, इस 116 में 18 ही करंट ईयर के उसने क्वेश्चन में दिए हैं, तो 12,000 सब्सक्रिप्शन जो है हमें इस साल का रिसीव नहीं हुआ है, तो वो 12,000 इस करंट सेशन का आउटस्टैंडिंग है। और टोटल आउटस्टैंडिंग हो गया 16,000 क्लोजिंग बैलेंस शीट में। और यहाँ जो आउटस्टैंडिंग हम प्लस करते थे एट एंड, वो करते थे करंट ईयर वाला, यानी कि यहाँ पर आपको 16 नहीं करना है इनकम एंड एक्सपेंडिचर में, वहाँ पर आपको 12 करना है ऐड जो करंट ईयर से रिलेट करता है।
इस पॉइंट को भी हमने यूज कर लिया। अब बात करते हैं जो ये थ्री थाउजेंड गिवन है सेवनटीन एटीन के, यानी कि ये कौन सा ईयर है, नेक्स्ट ईयर जो अभी आया ही नहीं है, तो ये एडवांस में हमें मिल गए क्योंकि सेशन तो सिक्सटीन सेवनटीन चल रहा है, तो इट मीन्स ये पैसा हमें एडवांस मिला है सेवनटीन एटीन का। तो हम इसको क्लोजिंग बैलेंस शीट में एडवांस सब्सक्रिप्शन के नाम से दिखा देंगे थ्री थाउजेंड, और एडवांस सब्सक्रिप्शन एट एंड का हम ये थ्री थाउजेंड यहाँ से माइनस कर देंगे। अब सिर्फ एक चीज बची है, advance subscription in beginning. Advance subscription in beginning के रिगार्डिंग क्वेश्चन में कहीं भी कुछ भी गिवन नहीं है तो इसको ब्लैंक हम छोड़ देंगे। सिर्फ इसका अगर हम टोटल करेंगे तो वो आएगा वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड। इस क्वेश्चन में हम अपने आंसर को वेरीफाई भी कर सकते हैं। जिस भी क्वेश्चन में नंबर ऑफ मेंबर दिए होते हैं, जैसे कि टू फोर्टी मेंबर थे, एक मेंबर सब्सक्रिप्शन दे रहा था वन, अ, फाइव हंड्रेड का, तो जो टोटल अमाउंट आया था वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड। अगर किसी क्वेश्चन में मेंबर गिवन है तो आपको ध्यान रखना है कि मेंबर मल्टीप्लाई जो एनुअल सब्सक्रिप्शन जो अमाउंट आएगा वो अमाउंट आपकी इनकम एंड एक्सपेंडिचर की मेन कॉलम में होना चाहिए। अगर वो है तो इट मीन्स आपने कॉन्सेप्ट को सही से सोल्व किया है, ये आपका टैली करेगा। तो जिस क्वेश्चन में मेंबर गिवन है तो उस क्वेश्चन को आप एग्जाम में बैठे-बैठे वेरीफाई कर सकते हो कि आपने वो एक्यूरेट दिखाया है या नहीं दिखाया है।